हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मेरे न्यू व्लॉग में। तो फ्रेंड्स, आज का इस व्लॉग में मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ कुछ इंपॉर्टेंट लॉस के बारे में जो कि रिलेटेड है अरेस्ट यानी कि गिरफ्तारी से, यानी कि गिरफ्तारी से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण कानून के बारे में, लॉस के बारे में आपसे इस वीडियो में हेल्प से आपको शेयर करने जा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसे कि देखते हैं कि पुलिस से हमारा डेली की ज़िंदगी में कई तरह से कॉन्टैक्ट होता है। पुलिस ना हमारी सिर्फ सेफ्टी के लिए है, तो इसीलिए उन्हें लॉ में कुछ स्पेशल राइट्स दिए गए हैं। तो पुलिस अपने राइट्स और पावर्स का मिसयूज़ ना करे, तो इसके लिए कुछ कानून का हम सबको पता होना चाहिए। तो आइए जानें, इस वीडियो में हम देखते हैं कुछ गिरफ्तारी से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट लॉज के बारे में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या पुलिस बिना वारंट के किसी भी व्यक्ति को यानी कि पर्सन को गिरफ्तार कर सकती है। तो हम सबने फिल्मों में कभी ना कभी जरूर देखा होगा कि जब भी कोई police officer किसी को अरेस्ट करने के लिए जाता है तो सामने वाला जो भी पर्सन व्यक्ति उस ऑफिसर से पूछता है कि क्या आपको पास मुझे, आपके पास मुझे गिरफ्तारी करने का वारंट है, यानी कि आपके पास कोई अरेस्ट वारंट है कि आप किस लिए मेरे को गिरफ्तार करने आए हो। लेकिन अगर हम दोस्तों देखें कि रियलिटी में, असल ज़िंदगी में ऐसा नहीं है, क्योंकि आईपीसी के अकॉर्डिंग जो ऑफेंस है यानी कि अपराध है उनको दो कैटेगरी में बांटा गया है, जिसे हम कहते हैं कि कॉग्निजेबल ऑफेंस और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस। तो सबसे पहले अगर हम बात, बात करें नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस की, तो ये वो ऑफेंसेस होते हैं यानी कि वो अपराध होते हैं कि जिसमें पुलिस को बिना वारंट के गिरफ्तार करने का अधिकार नहीं है। यानी कि नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस यानी कि जो ज़्यादा ऑफेंसेस सीरियस नहीं होते हैं उसमें पुलिस को बिना वारंट के गिरफ्तार करने का अधिकार नहीं है। जैसे कि झूठे एविडेंस दे, देना, धोखाधड़ी, फॉर्जरी, मानहानि या कोई भी डिफेमेशन इत्यादि। और दूसरे होते हैं कॉग्निजेबल ऑफेंसेस यानी कि ऐसे अपराध जिसमें पुलिस को, पुलिस भी किसी व्यक्ति को बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकती है, इसको हम कहते हैं कॉग्निजेबल ऑफेंसेस। तो नॉर्मल तौर पे ये जो अपराध है काफ़ी सीरियस नेचर के होते हैं, जैसे कि मर्डर हो गया, रेप हो गया, dowry death, kidnapping, abduction etcetera. तो इससे ये बिल्कुल साफ हो जाता है कि पुलिस को बिना वारंट के भी किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने का अधिकार है, यानी कि बिना वारंट के भी पुलिस के पास राइट्स है कि किसी को भी वो अरेस्ट कर सकती है। बस उसमें कंडीशन ये है कि जो ऑफेंस है वो कॉग्निजेबल ऑफेंस होना चाहिए, यानी कि एक सीरियस क्राइम की दृष्टि से, पॉइंट ऑफ व्यू से होना चाहिए। अब आगे हम देखते हैं जो जैसे 24 घंटे का जो कानून है, यानी कि कहते हैं कि विद इन 24 आवर्स मजिस्ट्रेट के पास पेश करना होता है, उसके रिगार्डिंग क्या प्रोविज़न है। तो गिरफ्तार अरेस्ट किए गए किसी भी पर्सन को 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट की कोर्ट में पेश करना जरूरी होता है। यानी कि बिना मजिस्ट्रेट के आदेश के ऑर्डर के 24 घंटे से ज़्यादा किसी को भी कस्टडी में, हिरासत में रखना इलीगल है, यानी गैरकानूनी है। और सेकेंडली, शनिवार या संडे या किसी भी मतलब फेस्टिवल, कोई हॉलिडे है, तो उस छुट्टी वाले दिन भी कोर्ट में ड्यूटी मजिस्ट्रेट या स्पेशल मजिस्ट्रेट बैठते हैं। और सबसे ज़्यादा ध्यान देना ज़रूरी है कि जो 24 घंटे वाला प्रोविज़न है उसमें पुलिस स्टेशन से लेकर कोर्ट ले जाना या फिर रास्ते में जर्नी में जो भी टाइम लगता है उनको उस उन 24 आवर्स में काउंट नहीं किया जाता है, उसको इससे मतलब अलग एक्सक्लूड रखा जाता है। और आगे हम देखते हैं कि क्या किसी भी अरेस्टेड पर्सन को या गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को पूछताछ के दौरान अपने वकील से क्या मिल सकता है। तो जब भी किसी व्यक्ति को अरेस्ट किया जाता है यानी कि गिरफ्तार किया जाता है तो और पुलिस के द्वारा पूछताछ या इंक्वायरी की जाती है, तब जो अरेस्टेड व्यक्ति है पूछताछ के दौरान जब पुलिस उससे पूछताछ कर रही होती है तो उसको ये राइट है कि अपनी पसंद के एडवोकेट से उसको मिलने का राइट है, मिल सकता है, लेकिन पूछताछ के दौरान नहीं, मतलब पूरी पूछताछ के दौरान नहीं है। और साथ ही साथ अगर अरेस्ट और गिरफ्तारी और पूछताछ के दौरान भी अगर उसके पास उचित कंसल्टेशन लीगल एडवाइस के लिए उसको भी राइट है, यानी कि वो इंक्वायरी के टाइम पे भी किसी भी एडवोकेट से अपनी लीगल एडवाइस ले सकता है। अब हम देखते हैं कि अरेस्ट के दौरान कौन-कौन सी मेन बातें हैं जो कि ध्यान रखनी चाहिए। तो सबसे पहली बात यह है कि गिरफ्तारी के समय यानी कि अरेस्ट के टाइम पे पुलिस को आपको ये बताना होगा कि आपको क्यों गिरफ्तार किया जा रहा है। सबसे मेन बात यह है कि जब भी आपको किसी ने अरेस्ट किया है, गिरफ्तार किया है, तो आपके पास सबसे पहला राइट है कि पुलिस को आपको बताना होगा कि आपको अरेस्ट क्यों किया जा रहा है। सिर्फ ये कहना पूरा पर्याप्त उचित नहीं है कि आपके खिलाफ शिकायत दर्ज हुई है, पुलिस को आपका जुर्म भी बताना जरूरी है। साथ ही साथ अगर किसी लेडीज़ एक्यूज्ड को बिफोर सनसेट, आफ्टर सनसेट और बिफोर सनराइज अरेस्ट नहीं किया जा सकता। और यदि पुलिस को ऐसा करना ज़रूरी है तो सिर्फ जुडिशियल मजिस्ट्रेट का ऑर्डर लेना ज़रूरी है, तभी वो ऐसा किया जा सकता है। तीसरा मेन पॉइंट है कि अरेस्ट किए गए व्यक्ति को यह अधिकार है कि उसके किसी भी रिलेटिव या फ्रेंड्स को, जिसका भी वो नाम लेता है, उसकी गिरफ्तारी की इंफॉर्मेशन दी जाए। यानी कि ये जिसको भी गिरफ्तार किया गया है, अरेस्ट किया गया है, उसके पास राइट्स है कि वो किसी भी एक बंदे को, चाहे वो रिलेटिव हो, फ्रेंड हो, उसको अरेस्ट के बारे में इन्फॉर्म किया जाए। Next fourth main main point है कि अरेस्ट के समय, गिरफ्तारी के समय जोर ज़बरदस्ती करना भी एक गैर कानूनी है, वो ऐसा नहीं किया जा सकता। और अरेस्ट हिरासत में लेने के लिए जितना कम से कम जोर लगता हो उतना ही इस्तेमाल किया जा सकता है। यानी कि जो अरेस्ट होने वाला पर्सन है, जिसको अरेस्ट किया जा रहा है, अगर वो खुद ही अपने आप को पुलिस हिरासत में दे दे तो उसे हाथ लगाना भी जायज़ नहीं है।
अब हम देखते हैं कि क्या मजिस्ट्रेट द्वारा खुद गिरफ्तारी की जा सकती है। ये क्वेश्चन थोड़ा आपको अलग सा लग रहा होगा कि मजिस्ट्रेट कैसे गिरफ्तार कर सकता है, थोड़ा सवाल उल्टा लग सकता है, लेकिन साथ ही साथ इसका जवाब है कि हाँ, मजिस्ट्रेट खुद भी गिरफ्तारी, मजिस्ट्रेट के द्वारा खुद भी गिरफ्तारी की जा सकती है। Cr.P.C. के अंडर सेक्शन 44 में जो एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल मजिस्ट्रेट दोनों को किसी भी एक्यूज्ड को खुद गिरफ्तार करने की पावर दी गई है। यानी कि सेक्शन 44 ऑफ Cr.P.C. में प्रोविजन दिया गया है कि एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट या फिर जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास भी पावर है, अगर उसको ऐसा लगता है कि Arrest करना ज़रूरी है तो वो भी इनको Arrest करने की पावर रखते हैं। अब इसी के साथ साथ मेरी पर्सनल एडवाइस ये है कि अगर आपके साथ पुलिस स्टेशन में कोई भी मिसबिहेव या मारपीट या किया जाता है तो उसकी कंप्लेंट जो भी कंसर्न मजिस्ट्रेट को ज़रूर दें और जहां तक पॉसिबल हो वहां मेडिकल रिपोर्ट भी साथ ही साथ बनवाएं। और पुलिस स्टेशन में सबसे मेन बात यह है कि कोई भी पढ़े बिना, कोई भी बिना लीगल एडवाइस के कोई भी डॉक्यूमेंट साइन नहीं करें। ये अक्सर देखा जाता है कि जब एक साइड का ज़्यादा प्रेशर हो तो उनसे कोई डॉक्यूमेंट्स या कन्फेशन टाइप का डॉक्यूमेंट बनवा के साइन करवा लिया जाता है। लेकिन सबसे पहले आपको ये ध्यान देना ज़रूरी है कि पुलिस स्टेशन में कोई भी डॉक्यूमेंट्स आप बिना किसी एडवाइस के साइन ना करें, उसको पहले अच्छे से पढ़ें, और या फिर किसी के दबाव में आके कि पुलिस स्टेशन में अगर आपको बोला जाए कि आपको ये साइन करना ही करना है या फिर आप पे कोई गलत चार्जेस लगा जाएंगे, तो आपको बिना डरे, बिना किसी प्रेशर में आके कोई डॉक्यूमेंट साइन नहीं करना है। और इन केस अगर आपको डरा धमका के अगर साइन सिग्नेचर लिए गए हैं पुलिस स्टेशन में, तो ये बात ध्यान देने वाली है कि पुलिस के सामने दिए गए किसी भी बयान का कोई एविडेंशियरी वैल्यू नहीं होता है। यानी कि अगर आपके वहाँ कोई बयान नोट डाउन भी किया तो कोर्ट में वो इनएडमिसिबल होते हैं, जो कि हमने एक सेपरेट वीडियो में आ, देखा था, जिससे पूरी डिटेल में कि क्या पुलिस के सामने ली गए एविडेंस मान्य होता है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, वो कोर्ट में इनएडमिसिबल होता है। बट आपको फर्स्ट ऑफ ऑल ये ध्यान देना है कि कोई भी डॉक्यूमेंट्स आपको पुलिस अगर प्रेशर में आकर करवाए तो आपको साइन नहीं करना है। तो ये तो थे फ्रेंड्स Arrest से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस जो कि हर एक बीइंग अ सिटीजन होने के नाते सबको पता होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी बेसिक जानकारी है। और इसी की तरह आप आगे की जानकारी पाने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नहीं किया है, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। जल्दी मिलते हैं एक न्यू व्लॉग के साथ।